प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है अपने ट्वीट में कि वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण बातें देशवासियों के साथ साझा करूंगा। आज 24 मार्च रात 8 बजे देश को संबोधित करूंगा। अंग्रेजी और हिंदी दोनों में उन्होंने ट्वीट किया है और उन्होंने ये बात कही है, यानी कि निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री एक बार फिर से लोगों को इस बढ़ती महामारी के बारे में बताएंगे, क्योंकि जनता कर्फ्यू जिस तरह से सफल हुआ और पूरे देश ने एकजुटता दिखाकर उसे सफल बनाया, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह से ये महामारी अपना बड़ा रूप दिखाता जा रहा है, 511 आपको बता दें ये आंकड़ा पहुंच चुका है। ऐसे में आज का संबोधन प्रधानमंत्री का काफी अहम हो जाता है, क्योंकि इस बीच देखा गया कई राज्यों में जहां पर लॉकडाउन था उसके बावजूद लोग घरों से निकल रहे थे, भीड़ लगा रहे थे ग्रोसरी स्टोर पर, दूध के बूथ पर। ऐसे में बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि लोगों को यह समझना बहुत जरूरी है कि आखिर घर में रहने के लिए कहा क्यों जा रहा है। मीनाक्षी, मुझे लगता है कि लोगों को इस बात को समझने की जरूरत है कि घर में रहने के लिए कहा उन्हें क्यों जा रहा है। दरअसल कोरोना की जो ये कड़ी है, उस कड़ी को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। तभी 24 घंटे तक कई ऐसे जगह हैं जहां पर वायरस जो है वो ठहरता है और अगर लोग घरों में रहेंगे तो ये वायरस आगे नहीं बढ़ेगा। जितेंद्र बहादुर हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल जितेंद्र, और देखिए जिस बात का जिक्र श्वेता कर रही थी कि ये जो चेन ऑफ ट्रांसमिशन है वायरस का, ये रोकना सबसे बड़ी चुनौती, और प्रधानमंत्री बीते दो से तीन दिन में लगातार ये ट्वीट करते रहे हैं कि लोग गंभीरता से नहीं ले रहे हैं लॉकडाउन की स्थिति को। इसके मद्देनजर आज के भाषण से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं जितेंद्र?
देखिए मीनाक्षी, जिस तरीके से प्रधानमंत्री लगातार ये कहते रहे हैं कि जिस लॉकडाउन की बात अलग-अलग राज्यों ने की है उसको मानना चाहिए। पब्लिक कल जिस तरीके से अपने घरों से निकल आई थी और उनको रोका गया था, पुलिस ने भी सख्ती इसके लिए अपनाई थी। अब प्रधानमंत्री 8 बजे के आसपास लोगों से जो राष्ट्र के नाम संबोधन वो कर रहे हैं, उनसे जिस तरीके से जनता कर्फ्यू की बात उन्होंने की थी और उस दिन सही तरीके से लोगों ने इसका पालन किया था। जनता कर्फ्यू जिस दिन लगा था लो-, लोग सड़कों पर नहीं निकले थे, लेकिन कल जिस तरीके से लॉकडाउन किया गया, चाहे दिल्ली हो, एनसीआर हो, uttar pradesh हो, राजस्थान हो, अलग-अलग जगहों पर राज्यों में लोग अपने घरों से बाहर निकल आए थे। यहां तक कि अगर बिहार की बात करें तो बिहार में लोग बसों की छतों पर चढ़ करके एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे। इन्हीं सभी बातों को देखते हुए प्रधानमंत्री आज रात 8 बजे जो संबोधन कर रहे हैं, उस संबोधन में सबसे खास बात ये होगी कि वो लोगों से ये अपील करेंगे कि आप लोग अपने घरों से नहीं निकलिए, क्योंकि coronavirus का लगातार जो कहर है वो आगे बढ़ता जा रहा है।
जी बिल्कुल।